हाय, मेरी बात सुनो और समझने की कोशिश करो। जो लोग भी चैलेंज को अभी शुरू कर रहे हैं उनके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये जेबीटी का पेपर है और मैं पुराने वीडियो में एनालिसिस करके बता चुका हूँ। ये पेपर आप देख लेना, मार्च और अप्रैल से पहले नहीं होने वाला, हो सकता है उसके बाद हो, क्योंकि इसका कोर्ट में केस फंसा हुआ है। और आप देखिए जो पेपर पीजीटी का, Chandigarh PGT का आपका फरवरी में होना है, उसका एग्जाम कैलेंडर रिलीज कर दिया गया है, लेकिन इस पेपर का अभी तक कोई नामो निशान नहीं है, कॉरिजेंडम भी नहीं हुआ है। 293 वैकेंसीज को 396 करना है, लेकिन अभी तक उसका ऑफिशियल कॉरिजेंडम भी नहीं आया है। तो हाय, मेरा नाम है अक्षय, आपकी प्रिपरेशन करवाता रहूंगा, आप प्रिपरेशन करते रहिए। और जो लोग भी चैलेंज डे वन से शुरू करना चाहते हैं वो अभी भी शुरू कर सकते हैं, बहुत सारा टाइम है आपके पास, ठीक है। तो डे नंबर 44 और 45 का चैलेंज अब आपको देने जा रहा हूँ, तो तैयार रहिए और गौर से समझिए आपको क्या करना है। देखिए सबसे पहले आपको जो है आना है ये वाले प्रैक्टिस सेट पे, ठीक है। कैंटोनमेंट बोर्ड के नाम से ये प्रैक्टिस सेट होगा और इसमें आपको मैथ्स और reasoning के क्वेश्चन मिलेंगे इंग्लिश में, ठीक है। इंग्लिश में नौ पेजेस का ये पीडीएफ है, इसको पूरा का पूरा सॉल्व करिए। दो दिन आपके पास टाइम है, आपके ऊपर है दो दिन में आप डे कैसे मैनेज करते हैं, इसको आपको सॉल्व करना है। देखिए नीचे मैंने इसको लिख रखा है कि मैथ्स और reasoning का प्रैक्टिस सेट नंबर वन जो है reasoning वाला, मैथ्स और reasoning का, वो आपको सॉल्व करना है। अगले पे आ जाइए आप, देखिए अगला सैनोनिम एंटोनिम है और आपको बता दूं सैनोनिम एंटोनिम जो है पेज नंबर आप आ जाइए सेवन एट और नाइन और टेन पे, ठीक है। 44 और 45 डे को जो है आप इसको पूरा करिए, सेवन एट आप पूरा कर लीजिए 44 में और नाइन और टेन को जो हमने बना के दिया है वो 45 डे पे आप पूरा कर लीजिए। अगला देखिए ये सैनोनिम एंटोनिम वाला ये पीडीएफ है, ठीक है। अच्छा आगे देखिए क्या है, आगे आ जाता है आपका हिंदी। हिंदी में पेज नंबर आप फोर तक कर चुके हैं, फाइव सिक्स सेवन एट आपको करना है डे नंबर फोर्टी फोर और फोर्टी फाइव में, और ये वाला पीडीएफ है, ठीक है, ये वाला आपको करना है। करते रहो तैयारी, एकदम अपनी तरफ से एकदम तैयार रहो। अगला देखिए साइंस का पीडीएफ है आपके पास। देखिए साइंस में एक दिक्कत है, मैं अभी आपको बताता हूँ क्या दिक्कत है। सबसे पहले देखिए साइंस का एक पीडीएफ है इंग्लिश में, जिसमें आपको 27 पेजेस है, वो पूरे के पूरे सॉल्व करने हैं दो दिन के अंदर। 27 पेजेस है, अभी नीचे दिखा रहा हूँ कौन सा है। हिंदी वाला जो पीडीएफ है उसमें हमको याद नहीं है हम आपको कहाँ तक करा चुके हैं, तो आप 40 पेज तक इसको पूरा कर लीजिए, जहाँ तक भी हमने करवाया हुआ है कुछ तो कराया। देखिए एक तो ये वाला आपको कैंटोनमेंट बोर्ड के नाम से मिल जाएगा, cantonment board D triple S B के नाम से, ठीक है। साइंस एमसीक्यू आपको यहाँ पे मिलेंगे 27 पेजेस के, देख लो। इसको आपको पूरा सॉल्व करना है, पूरा का पूरा एमसीक्यूज है इंग्लिश में साइंस के, ये वाला आपको पूरा सॉल्व करना है। अब आ जाइए आप इसके ऊपर, ठीक है, अब आ जाइए आप साइंस हिंदी के ऊपर। ये पेज आ, कितने 82 पेजेस का है, मुझे अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है हमने कौन से लास्ट पीडीएफ में आपको कितना करवाया, कौन से चैलेंज में इस पीडीएफ को। तो आप पेज नंबर 40 तक इसको सॉल्व करिए पूरा, चाहे अगर आप जीरो से भी शुरू कर रहे हैं तो वन से ट्वेंटी करिएगा डे नंबर 44 में, और उसके बाद डे नंबर 45 में आप कर लीजिएगा 20 से लेके 40 तक का, ठीक है। तो इसको आप पूरा का पूरा सॉल्व करिए। जो लोग भी हिंदी में कर रहे हैं, जो लोग भी इंग्लिश में कर रहे हैं, वो उस ऊपर वाले को सॉल्व करें, और जो लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, जो लोग वाकई में एकदम पूरा सिलेक्शन चाहते हैं, तो दोनों पीडीएफ को सॉल्व करिए। तो ये है आपका डे नंबर 44 और 45 का चैलेंज। मिलते हैं आपसे डे नंबर 46 के चैलेंज में। जिन्हें भी नोट्स के बारे में या पीडीएफ के बारे में जानना है, हमारे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ग्रुप नंबर 3 को ज्वाइन कर लीजिएगा। ग्रुप नंबर 1 और 2 फुल हो चुके हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ ग्रुप नंबर 3 को ज्वाइन करिएगा। तो मिलते हैं आपसे चैलेंज नंबर 46 में, तब तक के लिए thank you so much.